क्वेश्चन है, न्यूटन के गति के द्वितीय नियम के अनुसार कौन सा कथन सत्य है? तो जो न्यूटन की गति ने तीन नियम दिया था उसमें न्यूटन की गति के दूसरे नियम से हमें किसकी परिभाषा मिलती है? बल की परिभाषा मिलती है। F equal to M A, इसके बारे में हमें पता चलता है और बल की परिभाषा मिलती है। इसी तरीके से न्यूटन की गति का जो पहला नियम था वह किसका नियम था? जड़त्व का नियम था। ठीक है, जड़त्व का नियम था जिसमें बोला गया था यदि कोई वस्तु स्थिर अवस्था में है तो वह तब तक स्थिर अवस्था में रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए, और यदि कोई वस्तु गतिशील अवस्था में है तो वह गतिशील में ही रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया गया। यानी कि जो गति का प्रथम नियम है वह अपनी अवस्था में परिवर्तन का विरोध करती है, वह अपनी जो भी पहले की अवस्था है उसमें वो चेंजेस नहीं चाहती है। वही क्या है? जड़त्व का नियम है। और न्यूटन की गति का दूसरा नियम जिसमें हमने देखा कि बल की परिभाषा मिलती है, और न्यूटन की गति का तीसरा नियम जो होता है वह संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित है, जिसको कि क्रिया प्रतिक्रिया का भी बल बोला जाता है। और इसमें क्या होती है, कोई वस्तु अगर एक सतह पर बल लगा रही है तो सतह उस पर विपरीत बल भी लगाएगी। यही होता है क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है गति के नियम का प्रतिपादक कौन था? और ये जो न्यूटन की गति का तीन नियम बोलते हैं इसको ही दिया था न्यूटन ने, इसीलिए इसी के नाम पर इस गति का जो भी नियम है वह पढ़ा न्यूटन की गति का नियम। नेक्स्ट है किसके गुरुत्वाकर्षण के कारण ज्वार भाटा आता है? तो देखिए जो समुद्र में ज्वार भाटा आता है वह किसके कारण आता है? पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा का जो गुरुत्वाकर्षण होता है उसी के कारण ज्वार भाटा आता है। जैसे मान लो ये समुद्र का पानी है तो इसमें ज्वार क्या होता है, इस तरीके से पानी ऊपर उठती है वो ज्वार होता है, और इस तरीके से नीचे जाती है वो क्या होता है, भाटा होता है। इसीलिए इसको कहा जाता है ज्वार भाटा। और ये किसके कारण आती है समुद्र में? यह पृथ्वी पर सूर्य और चंद्रमा का जो आकर्षण होता है, गुरुत्वाकर्षण होता है, इसी के कारण आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुयान और रॉकेट बनाने के लिए कौन सी धातु प्रयोग की जाती है? तो हमारे जितने भी वायुयान होते हैं या रॉकेट्स होते हैं उन सबको बनाता है किस धातु से? एल्यूमिनियम धातु से बनाए जाते हैं। एल्यूमिनियम धातु के अयस्क क्या होते हैं? एल्यूमिनियम धातु के अयस्क हैं बॉक्साइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष में आकाश कैसा दिखाई देता है? तो जब एक अंतरिक्ष यात्री ऊपर जाता है अंतरिक्ष में तो उसको आकाश कैसा दिखाई देता है? काले कलर का दिखाई देता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कोई भी वायुमंडल नहीं रहता है, जिसके कारण वहाँ पर काला दिखाई पड़ता है।
नेक्स्ट है, विद्युत धारा का मापन किस उपकरण का प्रयोग करके किया जाता है? तो जो विद्युत धारा है, धारा यानी कि करंट, और करंट को हम लोग किससे मापते हैं? एम्पियर से मापते हैं। तो एम्पियर से मापते हैं तो उस यंत्र का माप क्या हो जाएगा? एमीटर, ठीक। और एम्पियर जो इसकी यूनिट है, इकाई है, वो उसको हम लोग ए से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट है, चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के मुकाबले कितना हो जाता है? तो जब हम पृथ्वी से चंद्रमा पर जाते हैं तो वहाँ पर जो ग्रेविटेशनल फोर्स रहता है, गुरुत्वाकर्षण रहता है, वो छठा भाग हो जाता है। मान लो हमारा जो गुरुत्वाकर्षण बल है पृथ्वी पर, मान लेते हैं 18 है, ठीक, और हम चांद पर चले जाएं तो हमारा गुरुत्वाकर्षण बल क्या हो जाएगा? एक बटे छठा भाग यानी कि तीन हो जाएगा। तो 18 से तीन हो गया गुरुत्वाकर्षण बल। नेक्स्ट है, एक लैंप में से तेल के ऊपर बढ़ने का क्या कारण है? जैसे हम एक लैंप में तेल डालकर दिया जला लिए, ठीक, तो उसमें जो तेल होता है वो ऊपर चढ़ता जाता है, तो वह किस कारण से होता है? केशिकत्व के कारण या केशिका कार्य जिसको बोला जाता है उसके कारण होता है। या फिर आप घरों में दिया जलाते हैं तो दिया में बत्ती डली हुई होती है, तो जब उस बत्ती को हम लोग जलाते हैं तो उसमें क्या होता है, दिए से जो तेल है वो बत्ती पर ऊपर चढ़ने लगती है, तो इसी को कहा जाता है केशिकत्व का क्रिया। नेक्स्ट है, एक रॉकेट किसके संरक्षण के सिद्धांत पर काम करता है? तो जो जितने भी रॉकेट्स होते हैं वो रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर काम करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा क्षमता और गतिज ऊर्जा किसके बराबर होती है? ऊर्जा क्षमता यानी कि स्थितिज ऊर्जा, जो स्थितिज ऊर्जा होती है जिसको पोटेंशियल एनर्जी बोलते हैं, प्लस गतिज ऊर्जा जिसको कि काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं, ये यांत्रिक ऊर्जा के बराबर होती है। यांत्रिक ऊर्जा को मैकेनिकल एनर्जी बोला जाता है। मान लो मैं आपसे कह रही हूँ कि पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, दस है, दस जूल है, और आपसे कह रही हूँ कि काइनेटिक एनर्जी पंद्रह जूल है, तो आप मुझे क्या बोलेंगे, यांत्रिक एनर्जी कितनी हो जाएगी, मैकेनिकल एनर्जी कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फाइव जूल हो जाएगी। तो आपस में क्या हो जाते हैं, एड ऑन हो जाते हैं, ठीक है। स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा की जो डेफिनेशन होती है वो क्या होती है, potential energy equal to M G H होता है, ठीक। मास और ये तो ग्रेविटेशनल फोर्स हो गया, गुरुत्वाकर्षण, और ये हो गया हाइट। इसी तरीके से जो काइनेटिक एनर्जी होती है, गतिज ऊर्जा होती है, वो कितनी होती है, one upon two M V का स्क्वायर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फैराडे का नियम किस प्रक्रिया से संबंधित है? तो फैराडे ने जो नियम दिया था वह इलेक्ट्रोलाइसिस से संबंधित है। नेक्स्ट है, किलोवाट किसका मात्रक है? तो किलोवाट आवर, यहाँ पे किलोवाट घंटा जो है वह किसका है? एनर्जी का होता है। और सिर्फ वाट दिया हो या किलोवाट दिया हो तो वो क्या होती है? शक्ति यानी कि पावर की यूनिट होती है। और वहीं पर आपसे आवर दे दिया, किलोवाट आवर दे दिया जाए तो वो क्या हो जाएगी? ऊर्जा की हो जाएगी। जैसे हमारे घरों में जो मीटर लगे होते हैं जिसमें हमने कितना यूनिट का बिजली जलाया है उसके बारे में दिया होता है, वो उस मीटर में क्या होता है? किलोवाट आवर के बारे में हमें बताता है। ठीक, तो वो क्या हो जाएगी? उसकी यूनिट हो जाएगी एनर्जी। नेक्स्ट है, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? तो चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? स्थितिज ऊर्जा होती है, पोटेंशियल एनर्जी होती है। और बांध में जो रुका हुआ पानी रहता है जिसमें बांध बनाया जाता है वहाँ भी स्थितिज ऊर्जा होती है। नेक्स्ट है, वह कौन सा बल है जिसके कारण पिंड धरती के केंद्र की ओर खींचा चला आता है? तो कोई भी वस्तु है वह धरती ऊपर की ओर जब हम लोग फेंकते हैं तो वापस वो धरती की ओर खींचा चला हुआ आता है। वह कौन सा लॉ है, कौन सा नियम है? गुरुत्वाकर्षण का नियम है। नेक्स्ट है, एम्पियर क्या मापने की इकाई होती है? तो कि एम्पियर जो होती है जिसको कि हम लोग ए से डिनोट करते हैं, ये किसकी यूनिट होती है? ये हमारी करंट की यूनिट होती है, धारा की यूनिट होती है। नेक्स्ट है, क्यूरी किसकी इकाई का नाम है? तो क्यूरी किसकी इकाई होती है? जितने भी रेडियोधर्मी होते हैं उनकी इकाई होती है क्यूरी। और जितने भी रेडियोधर्मी तत्व होते हैं उनमें जो किरणें निकलती है वो कौन सी निकलती है? अल्फा, बीटा और गामा किरणें निकलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंगस्ट्रॉन क्या मापता है? तो जो तरंग दैर्ध्य होती है वो क्या मापती है? एंगस्ट्रॉन को मापती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी राशि सदिश नहीं है? तो जहाँ पर डायरेक्शन, दिशा और परिमाण दोनों की आवश्यकता नहीं हो वहाँ पर क्या होता है? सदिश अदिश राशि होता है। तो हमें सदिश राशि नहीं है बोल रहा है तो हमें अदिश राशि बताना है। और क्या है? आयतन। आयतन के लिए हमें दिशा बताने की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए ये क्या हो जाएगा? एक अदिश राशि हो जाएगी। नेक्स्ट है, जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण होता है? तो जब हम जल में तैरते हैं तो वहाँ पर कौन सा नियम काम करता है? वहाँ पर न्यूटन की गति का तीसरा नियम, जिसको कि क्रिया और प्रतिक्रिया का बल कहते हैं, वह काम करता है। हम पानी पर तैरते हैं तो पानी पर हम बल लगाते हैं, तो पानी भी हम पर बल लगाती है, जिसके कारण हम तैर पाते हैं। तो यही क्या है? क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम है।
नेक्स्ट है, न्यूटन की गति के प्रथम नियम को क्या कहा जाता है? तो न्यूटन की गति का प्रथम नियम जड़त्व का नियम कहलाता है। जड़त्व डायरेक्टली किसके प्रोपोर्शनल होते हैं? द्रव्यमान के प्रोपोर्शनल होते हैं, मास के प्रोपोर्शनल होते हैं। और इसको जड़त्व का नियम इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये अपनी जो भी स्थिति है उसमें जो परिवर्तन का विरोध करती है, यानी कि अपनी जो भी स्थिति परिस्थिति है उसमें वो परिवर्तन नहीं चाहती है, जैसा चल रहा है वैसा ही वो चलना चाहती है। इसे ही न्यूटन की गति का प्रथम नियम कहा जाता है।